अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोग के साथ paneer butter masala की रेसिपी शेयर करेंगे। तो आइए देख लेते हैं इसको हम कैसे बनाएँगे। paneer butter masala बनाने के लिए हमने कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल लिया है। साथ में इसमें शामिल करेंगे 20 ग्राम बटर। बटर को मेल्ट होने देंगे। अब इसमें कुछ साबुत गरम मसाले शामिल करेंगे। इसमें है एक तेज़पत्ता जिसे हमने तोड़कर डाला है, एक छोटा चम्मच ज़ीरा, दो लौंग, दो बड़ी इलायची और तीन छोटी इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का। अब इसमें शामिल करेंगे दो बड़ी प्याज फाइनली चॉप करके। प्याज को हमने एकदम बारीक चॉप किया है ताकि ग्रेवी हमारी स्मूथ बने। जब तक प्याज गोल्डन हो रही है, हमने ये पंद्रह काजू पानी में भिगो कर रखे थे, इसका हम पेस्ट बनाएँगे। तो काजू में हम शामिल कर रहे हैं पाँच हरी मिर्च और तीन बड़े टमाटर। टमाटर आप हाइब्रिड के लीजिएगा, इससे रेसिपी अच्छी बनेगी। इसका पेस्ट बना लेंगे। अब प्याज गोल्डन हो गई है तो इसमें हम शामिल करेंगे एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक और लहसुन के पेस्ट को हम तेज़ आंच पर अच्छी तरह से भून लेंगे। अदरक लहसुन हमारा भुन गया है तो इसमें शामिल करेंगे एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। गैस की फ्लेम को अब हल्का करेंगे, इससे ग्रेवी का कलर अच्छा आएगा। और डालेंगे इसमें तीन छोटे चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। मिक्स करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर देंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। मसाले हमें हल्की आंच पर भूनने हैं। एक छोटा चम्मच भुना कुटा ज़ीरा ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर तीखा वाला डालेंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। मसालों को तेल अलग होने तक भूनेंगे। गैस की फ्लेम को हम हल्का रखेंगे। जितना हम हल्की आंच पर मसालों को भूनेंगे उतना ही ग्रेवी का टेस्ट अच्छा होगा। अब इसमें पेस्ट डाल लेंगे जो हमने काजू, टमाटर और हरी मिर्च का बनाया था। मिक्स करेंगे। साथ में थोड़ा सा पानी जार में डालकर वो पानी भी इसमें ऐड कर देंगे। साथ में एक छोटा चम्मच नमक शामिल करेंगे। नमक भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ढककर इसको हम आठ मिनट हल्की आंच पर पकाएंगे। आठ मिनट हो गए हैं और देखिए मसाला हल्की आंच पर अच्छी तरह से पक गया है। अब ढक्कन हटाकर मसाले को भूनेंगे। इसमें एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी का डालेंगे। कसूरी मेथी हमने भून कर डाली है। साथ में शामिल करेंगे दो टेबलस्पून दही। दही ज़्यादा खट्टा ना हो वरना ग्रेवी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा।
अब मसाले को तेज़ आंच पर हमें भूनना है और तब तक भूनना है जब तक कि मसाले से तेल अलग ना हो जाए। देखिए मसाले से तेल अलग हो गया है तो इसमें एक कप पानी शामिल करेंगे। हमने पानी गरम यूज़ किया है। गरम पानी डालने से तेल सरफेस पे जल्दी आ जाता है। एक बार फिर ढककर इसको 10 मिनट पकाएंगे जब तक हमारी ग्रेवी पक रही है। तो हमने पैन में डाला है थोड़ा सा बटर और उसमें ऐड करेंगे हम साढ़े तीन सौ ग्राम पनीर, जिसको हमने क्यूब्स में काटा है। ऊपर से छिड़क दिया है थोड़ी सी हल्दी और लाल मिर्च पाउडर। पनीर को हम तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे, हम कलर चेंज नहीं करेंगे। इधर ग्रेवी हमारी तैयार हो गई है। देखिए तेल सरफेस पे आ गया है। अब इसमें पनीर ऐड कर देंगे। साथ में जो बटर पैन में लगा है वो बटर भी हम सारा ग्रेवी में शामिल कर देंगे, कुछ भी वेस्ट नहीं करेंगे। अब हल्के हाथों से पनीर को हम चलाएंगे। देखिए कितनी शानदार ग्रेवी बनी है। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई कप क्रीम और मुट्ठी भर हरा धनिया भी इसमें शामिल कर देंगे। हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और ढककर पाँच मिनट और पकाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। ये हमारी शानदार paneer butter masala तैयार है। आप इसको एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, यकीन मानिए ये बहुत ही मज़ेदार बनी है। और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।